आप सभी को शुभ प्रभात। मैं आपकी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग एक के पाठ संख्या नौ को लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ, जिसका शीर्षक है कबीर की साखियाँ एवं शब्द। इससे पहले कि हम इस पाठ में दिए साखियों, साखियाँ और शब्द के बारे में जानें, कबीर जी के जीवन से मैं आपका संक्षिप्त परिचय करा देना चाहता हूँ। कबीर जी के जन्म और जीवन के बारे में कई सारी दंत कथाएँ प्रचलित हैं। फिर भी बहुत सारे मान्य लेखकों के द्वारा जो मापदंड है, उसके अनुसार कबीर जी का जन्म तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में काशी में हुआ। ऐसी मान्यता है कि उन्हें एक विधवा ब्राह्मणी ने जन्म दिया और लोक लाज से बचने के लिए लहरतारा नामक तालाब के किनारे रख दिया। नीरू और नीमा नामक मुस्लिम दंपति ने उनका पालन पोषण किया। वे अनपढ़ थे। रामानंद के गुरु, रामानंद नाम के गुरु से उन्होंने निर्गुण भक्ति की दीक्षा ली। साधु संगति और स्वानुभाव से उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया। कमाल और कमाली नाम की उनकी दो संतानें थीं। वे सन 1518 ईस्वी के आसपास 120 वर्ष की आयु में मगहर नामक स्थान पर परलोक सिधार गए। कबीर की सभी रचनाएँ कबीर ग्रंथावली में संकलित हैं। बीजक, रमैनी और शबद नाम से उनके तीन काव्य संग्रह हैं। सिख धर्म के गुरु ग्रंथ साहिब में भी उनकी वाणी को स्थान मिला है। चूँकि वह अनपढ़ थे, कई विभिन्न जगहों पर घूमते थे और वहाँ की भाषाओं को अपने लेखन में प्रयोग किया, इसलिए उनकी भाषा को सधुक्कड़ी भाषा कहा जाता है। आइए अब उनके द्वारा लिखित इस पाठ की कुछ साखियाँ हैं जिसको हम लोग पढ़ते हैं। पहली साखी है, मान सरोवर सुभर जल हंसा केली कराही। यहाँ मानसरोवर, सरोवर का अर्थ तालाब होता है। मानसरोवर हिमालय पर स्थित एक तालाब है। सुभर का अर्थ होता है पूरी तरह भरा हुआ। केली का अर्थ होता है खेलना। मुक्ता फल अर्थात मोती, मुक्ता अर्थात मुक्त होकर, और अनत अर्थात अन्यत्र और कहीं। ये इस साखी में आए कुछ जटिल शब्द हैं। मान सरोवर सुभर जल हंसा केली कराही। कबीर जी कह रहे हैं कि मानसरोवर के पूरी तरह लबालब भरे हुए जल में हंसा, हंस खेल रहा है, क्रीड़ा कर रहा है। पूरी तरह मुक्त होकर आनंद में वह मोती चुग रहा है और इस आनंद में वह उड़कर और कहीं भी जाना नहीं चाहता, इसी तालाब में रहना चाहता है। इसका आशय यह है कि प्रभु भक्त भक्ति में लीन होकर, मान लीजिए हंस एक प्रभु भक्त है जो पूरी तरह अपने ईश्वर की भक्ति में लीन है और इतने आनंद की प्राप्ति में है कि अब अपने ईश्वर के आश्रय को छोड़कर और कहीं भी जाना नहीं चाहता। दूसरा साखी है, प्रेमी ढूंढत मैं फिरो, प्रेमी मिले ना कोई। कबीर दास जी कहते हैं, यहाँ प्रेमी का अर्थ है ईश्वर का भक्त, ईश्वर का प्रेमी। कबीर दास जी कहते हैं कि जब मैं सच्चे ईश्वर भक्त को ढूँढने निकला, प्रेमी मिला ना कोई, मुझे कोई भी सच्चा ईश्वर भक्त न मिला। लेकिन काफ़ी प्रयासों के बाद प्रेमी को प्रेमी मिले। जब एक भक्त को दूसरे ईश्वर सच्चे भक्त से मुलाकात होती है, सब विष अमृत होए, तब उसके मन की सारी वासनाएँ, दुर्भावनाएँ, बुराइयाँ सब नष्ट हो जाती हैं और मन में पवित्रता और मानवता का संचार होता है। तीसरा है, हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहज दुलीचा डारी। हस्ती का अर्थ यहाँ हाथी है, सहज यानी स्वाभाविक आसानी से, दुलीचा का अर्थ है कालीन या आसन जिस पर बैठकर हम पूजा करते हैं, स्वान अर्थात कुत्ता। कबीरदास जी कह रहे हैं, इस इस साखी के माध्यम से वो ईश्वर भक्तों को संबोधित कर रहे हैं कि हे साधको, हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहज दुलीचा डारी। हे साधको, तुम ज्ञान रूपी हाथी पर सहज समाधि रूपी आसन बिछाकर निश्चिंतता से चलते रहो। स्वान रूपी संसार है, भूकन दे झखमारी। यह संसार तो कुत्ते के समान है जो हाथी को चलता हुआ देखकर व्यर्थ ही भोगता रहता है। अर्थात जब आप अपने किसी भी कर्म में लीन होंगे तो यह संसार कुछ कहेगा, कुछ बोलेगा, आप पर व्यंग करेगा, इसलिए उस पर ध्यान न दें और यथावत अपने कर्म को करते रहें। चौथी साखी है, पाखा पाखी के कारण सब जग रहा भुलान। यहाँ पाखा पाखी का अर्थ है पक्ष विपक्ष और निरपक्ष का अर्थ है निष्पक्ष। सोई अर्थात वही, सुजान अर्थात ज्ञानी। कबीरदास जी कहते हैं कि पाखा पाखी के कारण सब जग रहा भुलान, निरपख होई के हरि भजे सोई संत सुजान। पक्ष विपक्ष के कारण यह पूरा संसार भूला हुआ है। यह तेरा है, यह मेरा है, तुम्हारा, उसका, मेरा करने में हम सभी लोग वास्तविक जीवन को भूल गए हैं और जीवन के उद्देश्यों को भूल गए हैं। कबीरदास जी कहते हैं कि सच्चा ज्ञानी कहलाने का अधिकारी इस संसार में वही है जो निष्पक्ष होकर हरि के भजन कीर्तन में अपना मन रमाए रखता है। बाकी सभी लोग अज्ञानी हैं जो मेरा और तुम्हारा कहकर इस संसार में खोए हुए हैं।
अर्थात हम सभी को निष्पक्ष होकर ईश्वर का मनन करना चाहिए, न कि पक्ष विपक्ष के झमेले में पड़कर अपने जीवन को व्यर्थ कर लेना चाहिए। इस वीडियो अंश में बस इतना ही। आगे की साखियों को जानने के लिए हम अगले वीडियो अंश के माध्यम से हम आगे की साखियों को जानेंगे। तब तक इन चार साखियों में जो जटिल शब्द आए उनसे मैं आपका परिचय करा देना चाहता हूँ। मानसरोवर अर्थात हिमालय पर स्थित तालाब। सुभर का अर्थ होता है अच्छी तरह भरा हुआ। केली अर्थात क्रीड़ा या खेल। मुक्ताफल मुक्ताफल अर्थात मोती। मुक्ता यानी मुक्त होकर, स्वतंत्र होकर। अनत का अर्थ यहाँ अन्यत्र है, अन्यत्र यानी और कहीं। हस्ती का अर्थ है हाथी। दुलीचा यानी कालीन या आसन। श्वान का अर्थ है कुत्ता। पाखा पाखी का अर्थ है पक्ष विपक्ष। निरपक्ष का अर्थ है निष्पक्ष यानी किसी के पक्ष में नहीं। सोई यानी वहीं। और सुजान का अर्थ होता है ज्ञानी। तो इस पाठ में आए इन जटिल शब्द संग्रहों को आप लोग याद कर लीजिएगा। पांचवी साखी जानने के लिए हम अपने अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।